तो देखें, यहाँ पे सबसे बड़ी NEWS आपको मैं देने जा रहा हूँ, क्योंकि देखें, UDC NET तो देखें, आपको मैं सबसे बड़ी NEWS देने जा रहा हूँ, आपको मैं यह आपके लिए good news भी हो सकती है, bad news भी हो सकती है, जिनका एक्जाम अच्छा हुआ है उनके लिए बैटने उसे जिनका च्छन है उनके लिए गूड निउस तो देखें यहाँ पे यूजिसनेट का जो एक्जाम हुआ था 18 जून को तो वो कैंसल कर दिया गया है आप देख सकते हैं यहाँ पे अमर उजला की निउस है आप देखें सभी जगह पे यही निउस चल रही है शिक्षा मंत्रेले का बड़ा फैंसला यूजिसनेट प्रिक्षा रद करने का एलान सीबे जांच कराने की खोशना यनकी जो आपका 18 जून को एक्जाम हुआ था वो अब रद हो चुका है आपका एकजाम फिर से होगा नई डिट क्या है वो फिर से बताई जाएगी तो देखें आज वीडियो बना रहा हूं तो अभी अभी निउस आई है 19 जून 24 तो आज 19 तारीक है रात को मैं वीडियो बना रहा हूं तो अभी अभी न्यूस हाई है तो देखें यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं न्यूस को कि नैशनल टैस्टिक एजनसी ने यूजिस नेट परिक्षा गुरुद करने का फैंसला किया है अब दोबारा या परिक्षा यूजित की जाएगी जिसके लिए अलग से तारीक की घोशना की जाएगी परिक्षा गुरुद करने का फैंसला किया गया है देखें जैसे नीट का एक्जाम हुआ था ना उसमें गड़बडी थी इसी तरह इसमें भी गड़बडी के कुछ असार देखें इनको इसलिए इनोंने परिक्षा रद कर दी कि ताकि किसी का नुकसान ना हो ठीक है यहाँ पर यह बता दिया गया है अब देखें यहाँ पर यह बताएगा कि नीट की रिजल्ट का विबाद भी ठंदा नहीं पड़ा शेक्षा मंतराल ने यूजिसनेट की प्रिक्षा को भी रद कर दिया यहाँ पर नए सिरे से आपका एक्जाम फिर से आयूजित किया जाएगा जो डेट है वो आपको फिर से बताई जाएगी लेकिन अभी कुछ भी नहीं यहाँ पर नई डेट आई है यही बताया गया है कि आपका एक्जाम जो है वो पोस्ट पन हो चुगा है आपके लिए गूद नूई से बैड नूई से आप में लिखके बताईए जिन बच्चों के एक्जाम अच्छा नहीं हुआ शायद उनकी जो बगवान ने सुन ली शायद उनको फिर से एक वार मौका दिया गया वीडियो को लाइक करें शेरिकर चनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें समय तक लिए वीडियो में तब तक लिए जै हिंद जै भारत